जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ अच्छे होंगे, बहुत अच्छे से आपकी तैयारी चल रही होगी। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि अगर ऑल ओवर इंडिया में जॉब से रिलेटेड कोई भी आपकी इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं वीडियो बनाकर आपको बताता हूँ। साथ साथ आप सभी को पता है इस चैनल पर फ्री क्लासेस चल रही हैं, अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइए। चलिए दोस्तों, तो UP Staff Nurse भर्ती 2023 तो उत्तर प्रदेश में एक बहुत बड़ी वैकेंसी है। और आप लोगों का जो सवाल है, आप ये पूछ रहे हैं कि सर क्या केवल ये फीमेल के लिए, क्योंकि नाम से लग रहा है staff nurse भर्ती, तो दोस्तों मेल व फीमेल दोनों के लिए ये वैकेंसी है। जानने की कोशिश करते हैं दोस्तों, इसमें अगर हम बात करते हैं फीमेल के लिए तो दो हज़ार उनहत्तर पद हैं और साथ साथ मेल कैटेगरी के लिए कितने हैं, एक सौ इकहत्तर पद हैं। यस या नो? तो दोस्तों अगर हम बात करते हैं तो इसके जो आवेदन है वो स्टार्ट हो चुके हैं। इक्कीस आठ दो हज़ार तेईस से इसके आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं और इक्कीस नौ दो हज़ार तेईस को क्या है, इसकी लास्ट डेट है। अब आप बोलेंगे सर कैसे हम इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, तो ऑनलाइन मोड से आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और अगर हम बात करते हैं दोस्तों इसकी एज की, आयु की, तो मेरे भाई 21 से लेकर और 40 साल तक की अगर आपकी आयु है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों मैं हर वीडियो में आपको यही बताता हूं कि अगर आप गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन मतलब या तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा अवसर है, आप अपनी तैयारी में लगे रहिए। हर डिपार्टमेंट में आपको वैकेंसी देखने के लिए मिलेंगी, तो उनमें से एक ये वैकेंसी है जिसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं। अगर आप योग्य हैं तो आप अपना फॉर्म भर दें। क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करते हैं तो या तो आपने जीएनएम किया हो या फिर बीएससी नर्सिंग अगर आपने किया है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। 21 से 40 साल इसकी क्या है, एज है, आयु है। वैसे अगर हम बात करें अलग अलग कैटेगरी के लिए जो एज रिलेशन है, आयु में जो छूट है वो आपकी अलग है। क्लियर है? चलिए तो फीस की हम बात करते हैं, जनरल हो या ओबीसी हो या ईडब्ल्यूएस हो, इसके लिए जो मेरे भाई फीस रहेगी एक सौ पच्चीस रुपये रहेगी। एससी एसटी के लिए पैंसठ रुपया और उसके बाद पीडब्ल्यू के पीडब्ल्यूडी के लिए कितने रहेगी, ट्वेंटी फाइव रुपया, मतलब पच्चीस रुपया आपकी रहने वाली है। तो दोस्तों ये अभी न्यूज़पेपर में भी एक कटिंग आई थी, इसमें बताया गया था कि staff nurse के बाईस सौ चालीस पदों पर भर्ती के लिए जो आवेदन है वो आपके शुरू हो गए हैं। और इसके बाद हम अगर बात करते हैं तो आप सभी जानना चाह रहे होंगे, देखिए यहाँ बताया गया है, इसमें बताया गया है कि staff nurse पुरुष के लिए पद कितने हैं दोस्तों, तो पुरुष के लिए इन्होंने बताया एक सौ इकहत्तर पद है और दो हज़ार उनहत्तर जो पद है वो किसके लिए है, महिला के लिए है। ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम तिथि और ऑनलाइन आवेदन के शुल्क बैंक में क्या है, इक्कीस सितंबर है। तो ऑनलाइन आवेदन आपके स्टार्ट हो गए हैं दोस्तों। सिलेक्शन प्रोसेस इसका क्या रहने वाला है जान लेते हैं। तो सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होगा। जब आप रिटन एग्जाम को पास कर लेते हैं तो उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और फिर क्या होगा, आपका मेडिकल होगा। यस या नो? तो दोस्तों ये इसका सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है। तो यूपी में staff nurse की वैकेंसी है।
तो आप इस फॉर्म को भर दीजिए अगर आप योग्यता रखते हैं। अगर आप इस फॉर्म में योग्यता नहीं रखते हैं, आप इसे नहीं भर सकते हैं, तो दोस्तों आप अपनी तैयारी में लगे रहिए। इस बार क्या है, 2024 में चुनाव है, तो और भी बहुत सारी ऐसी वैकेंसी हैं जो आपको देखने के लिए मिलेंगी। तो दोस्तों अगर आप योग्य हैं तो इस फॉर्म को जरूर भरें। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे साथ जुड़ें फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी करने के लिए। चलिए दोस्तों, तो मैं आपसे मुलाकात करूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखें, अच्छे से पढ़ते रहें। जय हिंद, जय भारत।